नमशकार दोस्तो, आपने कई बार जोती शास्त्र और हस्तरे का विज्ञान के बारे में पढ़ा होगा, सुना होगा, लेकिन क्या कभी आपने अपने नाम पर गौर किया है? कई प्रसिद्ध अभिनेता है, लेकक है, संगितकार है, उन्होंने सफलता पाने के लिए अपना नाम बदल दिया, जी हाँ, उन्होंने अपना नाम बदल दिया, हर व्यक्ति पर उसके नाम का भी प्रभाव जरूर पड़ता है, क्योंकि हर अक्षर की अपनी उर्जा होती है और उससे जुड़े गुन होते हैं, आपका नाम किस अक्षर से शुरू होता है, इससे आपके स्वभाव के बारे में और आपके व्यक्तित्व के बारे में कापी कुछ पता चल जाता है, आए जानते हैं जिन लोगों का नाम आर लेटर से यानि आर अक्षर से शुरू होता है उनके अंदर कौन सी खूबया होती है और कौन सी कम्या होती है दोस्तो अक्षर आर को न्यूमरालोजी में अंक 9 के बराबर माना जाता है जी हाँ आर को 9 के बराबर माना जाता है यह अंक दर्शाता है सहिशनुता, बुद्धी और मानोता ये सहिशनुता बुद्धी और मानवता का प्रतीक है दोस्तो ऐसे लोग जिनका नाम आर अक्षर से शुरू होता है उनका व्यक्तित्व काफी प्रभावशाली होता है इनके अंदर बुद्धी, उदारता, इंट्यूशन और आदर्शवाद भरा होता है ये परिज़नों से, दोस्तों से और अपने घर से बहुत ज़्यादा प्यार करते है और उनका खास ख्याल रखना पसंद करते है दोस्तो जिन लोगों का नाम आर अक्षर से शुरू होता है वो लोग बहुत ज़्यादा क्रियेटिव होते है जी हाँ हर चीज में उनकी creativity आपको दिखाए देगी और उनकी रुची, कला और संस्कृति के खेत्र में ज्यादा रहती है दोस्तों ये हमेशा दूसरों के hit के लिए काम करते है इनकी यहाँ प्रभुति इनके व्यक्तित को सबसे ज्यादा प्रभावित करती है ये दूसरों के लिए बहुत अच्छे motivator भी बन सकते है जी हाँ, अगर किसी को motivate भी करना है तो आर अक्षर के लोग अच्छे तरीके से कर सकते है इनकी दुनिया बहुत रचनात्मक होती है इनके काम करने का धंग थोड़ा अलग सा होता है ये जो भी कुछ करते है उसमें उनके व्यक्तित्व की छाप स्पष्ट रूप से हमें नजर आती है दोस्तों जिन लोगों का नाम आर अक्षर से आर लेटर से शुरू होता है ये लोग लग्जरियस लाइब जिना पसंद करते है इन्हें मेहंगी और आकरशक चीजे बहुत ज़्यादा लुबाती है इन लोगों को स्वन्देर ये भी बहुत ज़्यादा आकरशित करता है आर अक्षर वाले लोग दयालो किसम के होते है उदार किस्म के होते हैं और ये लोग दूसरों को परिशानी में देखकर तुरंत मदद करने के लिए पहुच जाते हैं लेकिन दोस्तों ये कई बार ज्यादा इमोशनल भी हो जाते हैं जिससे इन्हें नुकसान भी पहुचता है कई बार इनकी उदारता का लोग फाइदा भी उठा लेते हैं जी हाँ इसलिए आर नाम वाले लोगों को ये भी ध्यान लखना चाहिए कि ये किसी के लिए पूरी तरह कुर्बान ना हो जाए जिन लोगों का नाम आर अक्षर से शुरू होता है उन लोगों का नकारात्मक पहलू ये है कि इन्हें बहुत ज्यादा जल्दी गुस्सा आ जाता है जी हाँ इन्हें गुस्सा बहुती जल्दी आता है ये हर किसी की समस्य को शुल जाना चाहते है और इसलिए कई बार दूसरों के हिस्से का भी तनाव इनके खाते में आ जाता है ये बहुत ज्यादा उत्साही प्रकूरती के होते हैं लाइप को पूरी जिन्दा दिली से जीते हैं आरक्षर नाम वाले लोग आरक्षर से नाम की शुरुवात होने वाले लोग स्थीर होते हैं मेहनती होते हैं और उदार किसम के होते हैं दोस्तो इन लोगों की एक खासियत होती है, ये दुनिया की बहुत ज़्यादा परवा नहीं करते, इनकी अपनी एक दुनिया होती है, और ये उसी में खुश रहते है, कोई क्या कहेगा, इससे इने खास मतलब नहीं होता है। दोस्तो जिन लोगों का नाम आरक्सरशे शुरू होता है, उनके दोस्त बहुत जल्दी बनते हैं, इसलिए इनका फ्रेंट सरकल भी काफी बड़ा होता है, इनके साथ काम करना बहुत ही आसान होता है, ये किसी वादिवाद और बहस में पढ़ना पसंद नहीं करते हैं, और इ दोस्तो ऐसे होते हैं आरनाम वाली, धन्यवाद, नमस्कार दोस्तो, व्यक्ती को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ती का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलत प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा ह दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है हम सोचते हैं हमारे जीवन में हमारी ग्रोथ नहीं हो रही है लेकिन हम इन चीजों पर ध्यान नहीं देते तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान देना ज़रूरी है और वो चीजे अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती मे बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगए पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते हैं कही भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डाइरेक्ली उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है, साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं, उस पर ध्यान नहीं देते, लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, और जूते चपल हमारे जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे, साथ ही दोस्तो एक के छट के उपर कबार जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती है, वो हम घर के उपर रख देते हैं, लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है, इस दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पा सकते हैं उतना नहीं पा सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें पूरी तरे से साप सुत्रा रखें क्लीन साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है। अगर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निक है इस से धनकी देवी माता लक्श्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वजए से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीरशेडा nostra होती है और चोट चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं र आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तुशास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उरजा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उरजा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से कम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सपाई जरूर करे जी हाँ वैसे तो एक हपते में साफ सपाई करनी ही चाहिए लेकिन ना हो सके तो एक महिने में तो आपको घर पूरी तरे से साफ करना चाहिए और मकडी के जालों को खास करके अपने घर में बिलकुल भी पना ना दे दोस्तो मुख्यद्वार भी हमेशा साफ सुत्रा रखे मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सदा कर रखे तो बहुत अच्छा रहे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मूर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मूर्तिया रखी है कुछ फोटो रखेते हैं उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम maintain नहीं कर पाते, साफ नहीं रख पाते, उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तो कुछ तस्वीरे हैं जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना ये घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्की ला सकते है, धन ला सकते है लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद